क्या राजनीतिक रणनीति के लिए फिट नहीं है waman meshram? क्या सीटों के लिए गिड़गिड़ाने से चंद्रशेखर रावण की गिर गई है साख? और क्या बीजेपी का धर्म वाला फंडा काम नहीं कर रहा है इन चुनावों में? आखिर क्या वजह है कि सर्वे में 9 से 90 तक पहुंच गई है बीएसपी? हम बड़े सुलगते सवालों को इस कार्यक्रम में आज उठाएंगे, लेकिन शुरुआत करते हैं इस वीडियो से। इस वीडियो को आप देख लीजिए, इसमें विधायक जी कुछ कह रहे हैं।
और जो लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं करते उनको मैं कहना चाहूंगा कि योगी जी ने हजारों की संख्या में जेसीबी बुलडोजर मंगवा लिए हैं, उत्तर प्रदेश की ओर निकल चुके हैं। इलेक्शन के बाद में जो जो लोग योगी जी को सपोर्ट नहीं करे उन सभी एरियाज को आइडेंटिफाई किया जाएगा। और पता है ना जेसीबी और बुलडोजर किसके लिए यूज में आते हैं। तो मैं उत्तर प्रदेश के उन गद्दारों को कहना चाहूंगा जो ये चाहते हैं कि फिर से योगी जी मुख्यमंत्री ना बने, तो बेटा अगर उत्तर प्रदेश में रहना हो तो योगी योगी कहना होगा, नहीं तो उत्तर प्रदेश छोड़ के तुम लोगों को भागना होगा। फिर से एक बार हमारे योगी बाबा की सरकार।
तो देखा आपने, वो कुछ कह रहे थे, बल्कि कह नहीं रहे थे, वो कुछ धमका रहे थे कि वोट अगर नहीं दिया तो देख लीजिए। आखिर ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि कौन इन्हें वोट दे रहा है और कौन नहीं दे रहा है। बहुत बहुत स्वागत है, मैं सुधीर आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। तो बात चल रही है कि धमका रहे हैं ये बीजेपी के विधायक, इसका मतलब ये हो रहा है कि इनको सीधे तरीके से वोट नहीं मिल रहा है। मतलब ये कि मंदिर, आरती, लाखों दिए जलाने का रिकॉर्ड, धर्म संसद का जहर, मथुरा, काशी, बाकी फिर कब्रिस्तान, आतंकी, ओवैसी पर हमला, हिजाब, नमाज और अब ये गजबाए हिंद सब करके देख लिया, लेकिन नतीजा जीरो। लोग रोजी रोजगार, मवेशी आतंक जैसे विषयों से हटने को तैयार ही नहीं है। तो ठोक दो वालों ने ये धमकी वाला बयान ठुकवा दिया। वैसे भी योगी जी की रैलियों का बड़ा बुरा हाल है। देखिए कैसे भीड़ की कमी देखकर अपने ही कार्यकर्ताओं पर नाराज हो रहे हैं योगी जी।
और इधर वामन मेश्राम पर उनके ही संगठन के लोग अब सवाल उठाने लगे हैं। उनके कार्यकर्ता फेसबुक पोस्ट पर ये बात कह रहे हैं कि वामन मेश्राम जी अच्छे ओरेटर तो हैं, यानी कि भाषण तो बढ़िया देते हैं, और उन्होंने अल्पसंख्यक ओबीसी को विचारधारा और संगठन से जोड़ा भी, भीड़ जुटाने में भी सफल रहे, लेकिन राजनीतिक मंचों पर वो असफल साबित हो रहे हैं। नाम न लेने के आग्रह के साथ उनके कुछ वरिष्ठ और कर्मठ कार्यकर्ताओं ने बताया कि संगठन में अब उनका विरोध शुरू हो गया है, क्योंकि राजनीतिक रणनीति में डिक्टेटरशिप नहीं चलती और उनकी इसी कमी से वो अब तक जितने भी कारपोरेट इलेक्शन जो है वो भी नहीं जीत पाए और न ही वोट का प्रतिशत भी बढ़ा पाए। देश भर में सिर्फ संगठन के यूनिट्स की संख्या बताकर या सभी सीटों पर उम्मीदवार खड़ा करके किसी बड़े राजनीतिक दल से सीटों का समझौता नहीं होता। दर्शकों, आपको बता दें कि चंद्रशेखर रावण की ही तरह वामन मेश्राम भी कई महीनों तक समाजवादी पार्टी के संपर्क में रहे और उनसे संपर्क करने की कोशिश करते रहे, लेकिन अखिलेश यादव ने उन्हें तवज्जो ही नहीं दी। ये बात उन्होंने खुद एक इंटरव्यू में बताई है।
हमने उनको कहा कि अभी 31 राज्यों में 567 जिलों में 4000 से ज्यादा तहसीलों में 22000 से ज्यादा ब्लॉक में और डेढ़ लाख से ज्यादा गांवों में हमारा संगठन है। हम आपको मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं और आपको 60 परसेंट सीटें भी जैसे कांशीराम जी के समय में तय हुआ था वो भी देना चाहते हैं। और इस तरह से अगर ये गठबंधन हुआ तो ये दूसरे दिन मुख्यमंत्री पद पर सील हो जाएगा आपका। बीजेपी किसी मापदंड में सफल नहीं होगी। ये प्रस्ताव हमने दिया। उन्होंने दिवाली के 5 नवंबर को बात करने की बात कही, फिर दोबारा उन्होंने कभी भी बात नहीं की, हाँ भी नहीं कहा, ना भी नहीं कहा। नहीं, नहीं, हम अखिलेश यादव के साथ नहीं लड़ रहे हैं।
अपने से भी छोटे-छोटे दलों को समेटकर वामन मेश्राम ने एक मोर्चा बनाया, फिर एक ऐसे दल से गठबंधन का ऐलान कर दिया जिनके विधायक और सांसद पहले से मौजूद हैं। इस ऐलान के बाद वामन मेश्राम के कार्यकर्ताओं में उत्साह बढ़ने लगा था, लेकिन ये बस चार दिन की चांदनी थी, क्योंकि मेश्राम साहब के अति महत्वाकांक्षी स्वभाव के कारण ये गठबंधन भी बारह दिन नहीं चल पाया। वामन मेश्राम ने इन सीटों के बंटवारे का इसे विवाद बताया, लेकिन कार्यकर्ताओं ने इसे उनकी राजनीतिक अपरिपक्वता कहा।
तो कुछ ने बचाव करते हुए कहा कि गठबंधन के में जो दूसरे दल जो थे वो ब्राह्मण कैंडिडेट्स को उतारना चाहते थे, इसलिए ये गठबंधन टूट गया। अब सवाल ये है कि जब वामन मेश्राम समाजवादी पार्टी से गठबंधन की चाह रखते थे और ये जानते हुए भी कि सपा भी ब्राह्मणों को टिकट देने वाली है, तब तो ये साबित होता है कि गठबंधन कम से कम इस वजह से तो नहीं टूटा। दूसरी तरफ चंद्रशेखर रावण है, वो पहले कांग्रेस का सपोर्ट करते रहे, उसका सपोर्ट लेते रहे, फिर कई महीनों तक समाजवादी पार्टी का चक्कर लगाते रहे। सवाल यहां भी वही था कि जिस छोटे से दल का कोई पार्षद भी नहीं है, ना कोई उनका कोई चुनाव जीत पाया है, आखिर उससे छो-, इतने छोटे दल से ये बड़ा दल गठबंधन आखिर करे तो किस आधार पर? नौजवानों में रावण का ग्लैमर जितना था उसको आंकते हुए सपा ने उन्हें एक सीट देने का आश्वासन दे दिया, लेकिन मीडिया ने जिस तरह से चंद्रशेखर रावण को प्रचारित किया उसका अनु, उस और उस अनुपात में सिर्फ एक सीट के आश्वासन से नौजवानों के नेता को रुला दिया। अब हालत ये हो गई कि चंद्रशेखर बिना किसी सीट के भी सपा को समर्थन देने को तैयार हो गए। अब मीडिया हाइक इतनी ज्यादा हो चुकी थी कि उन्हें अब कोई चारा ही नजर नहीं आया था और अखिलेश फिर भी नहीं पिघले और मीडिया से मिली हाइक और नौजवानों में अपनी साख बचाने के दबाव में चंद्रशेखर रावण को मजबूरन चुनावी मैदान में उतरना पड़ा। मीडिया कवरेज मिल रहा है लेकिन जन समर्थन बिल्कुल खत्म हो गया है। अब यह हालत है। बहुजन समाज पार्टी पहले ही वामन मेश्राम और रावण को सिरे से खारिज कर चुकी थी। चार बार सरकार बना चुकी मायावती ने कभी भी वामन और रावण को महत्वपूर्ण माना ही नहीं। वहीं समाजवादी पार्टी को बिना शर्त समर्थन देने की पेशकश कर चुके रावण ने भी बसपा को अपना प्रतिद्वंदी ही माना। इधर दलित बहुजनों में यह चर्चा रही कि इन सभी दलों के अलग-अलग चुनाव मैदान में आने से बीजेपी को ही लाभ होने वाला है। इन सबसे अलग अब महाराष्ट्र में मंदिर खोलो अभियान चला चुके प्रकाश आंबेडकर भी यूपी चुनावों में समाजवादी पार्टी को वोट करने की अपील करते नजर आ रहे हैं।
तो उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हो रहे हैं, उस चुनाव में समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव इनको समर्थन देना चाहिए। इनको समर्थन देते ही आरएसएस बीजेपी की घोड़दौड़ जो चली है उसको रोक लगा सकते हैं।
और राजनाथ आंबेडकर बहुजन समाज पार्टी का समर्थन करने की बात स्वीकार चुके हैं। इस बीच मायावती ने आगरा से अपनी रैलियों की शुरुआत की। कोविड प्रोटोकॉल और चुनाव आयोग के नियमों का पालन करते हुए आयोजित हुई इन रैलियों ने फिजा ही बदल दी। फिर चंद्रशेखर को तवज्जो देने वाला मीडिया बसपा को भी दावेदार मानने लगा। चुनावी सर्वे में बसपा को सिर्फ एक दो सीटों तक सीमित करने या अन्य कहकर संबोधित करने वाले इन चैनलों ने भी बताया कि बसपा को 9 से 10 सीटें मिल सकती हैं। जो दूसरे चरण के चुनावों के बाद, दूसरे चरण की वोटिंग के बाद ये जो आकलन था वो 90 तक पहुंच गया। मीडिया ने अब बसपा की चुनावी रणनीति, सीटों पर जातियों के समीकरण भी, इस पर भी उन्होंने चर्चा शुरू कर दी। यूपी में कुल 403 सीटों का मामला है और 5 चरणों की वोटिंग अभी बाकी है। अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि यूपी में सर्दी, गर्मी, चर्बी आएगी या यूपी में रोजगार आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।